आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने फोटो देखकर समझ गए होंगे कि आज हम लोग वाई एस जगनमोहन रेड्डी के बारे में बात करने वाले हैं और इनका पारिवारिक बैकग्राउंड क्या है, शिक्षा किस तरह से रही है, इनकी राजनीतिक पार्टियां कौन-कौन सी रही हैं, किसमें ये शामिल रहे हैं, इनका शुरुआती करियर किस तरह से रहा है और राजनीतिक सफर जो राजनीतिक यात्रा है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं, उन विवादों पर भी हम लोग बात करेंगे। और ये वर्तमान में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, चीफ मिनिस्टर हैं। कुछ पिक्चर और देख लीजिए आप लोग। ये आप देखिए इनका परिवार है, इनकी पत्नी है, इनकी दोनों बेटियां आप लोगों को देखने को मिल रही हैं। ये आप देखिए इनके पीछे इनके पिता की तस्वीर देखने को मिल रही है। एक बार आंध्र प्रदेश को आप लोग देख लीजिए। ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे ये आंध्र प्रदेश है। भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है आपका आंध्र प्रदेश, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अमरावती इसकी राजधानी, इसकी सीमा उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु से लगती है। विधानसभा में 175 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें अंठावन सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें हैं। और इसका क्षेत्रफल आप देखें तो एक लाख बासठ हजार नौ सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर में आपका आंध्र प्रदेश फैला हुआ है। अगर हम लोग वाई एस जगनमोहन रेड्डी के पूरे नाम की बात करें तो येदुगूरी संदिंटि जगनमोहन रेड्डी इनका पूरा नाम है। इनका लोग इन्हें वाई एस जगनमोहन रेड्डी के नाम से जानते हैं। इनका जन्म 21 दिसंबर 1972 में होता है। और आप देखिए इनका जन्म स्थान कहाँ, कडपा जिले आंध्र प्रदेश के पुली पुलीवेंदुला गांव में हुआ था। इनका धर्म हिंदू है, क्योंकि आप देखते हैं कि हमारे देश में जब भी किसी व्यक्ति की बात होती है तो उसका धर्म पहले देखा जाता है। इनके पिता का नाम वाई एस राजशेखर रेड्डी पूर्व राजनेता रहे हैं। इनकी माता का नाम वाई एस विजयम्मा, ये भी राजनीतिज्ञ रही हैं। इनकी आप देखिए बहन है वाई एस शर्मिला रेड्डी, ये आप देखते हैं राजनीति से जुड़ी हुई है। इनकी पत्नी का नाम वाई एस भारती है और इनकी बेटियां दो बेटियां हैं, वर्षा रेड्डी बड़ी बेटी और हर्षा रेड्डी छोटी बेटी का नाम है। अगर हम लोग वाई एस जगनमोहन रेड्डी की शिक्षा की बात करें तो हैदराबाद पब्लिक स्कूल से इन्होंने शिक्षा ली हुई है, निजाम कॉलेज हैदराबाद से शिक्षा ली हुई है। 1990 में आप देखिए निजाम कॉलेज से बीकॉम किया हुआ है। उन्नीस सौ तिरानवे में निजाम कॉलेज से इन्होंने एमबीए किया हुआ है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि पढ़े लिखे भी हैं, एक बिजनेसमैन भी हैं। इनके राजनीति करते हैं, अब आप देखते हैं पहले व्यवसायिक भी क्षेत्र में जुड़े रहे हैं। इनके राजनीतिक दल की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े रहे हैं। फिर आप देखिए यू योजना श्रमिक रायतू Congress Y S R S Y S R Congress से भी अब इनकी अभी की पार्टी है। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करें तो आप देखेंगे कि बहुत पुरानी पार्टी है। देश की आजादी आजादी के लिए एक संगठन के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। कब? ये आप देखेंगे 28 दिसंबर 1885 की बात है।
और इसके पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। बाद में आजादी के बाद ये राजनीतिक पार्टी बन गई थी। छोटे कारोबारी से सीएम तक की अगर हम लोग सफर सफर देखें इनका, तो वाईएसआर कांग्रेस ने पांच साल पहले तेलंगाना के गठन के बाद आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने एन चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी को बुरी तरह हराया था। और दरअसल 10 साल के इंतजार के बाद यह खुशी का इनके लिए पल था। आंध्र प्रदेश अविभाजित के पूर्व मुख्यमंत्री दिवंगत ys rajasekhara reddy के इकलौते बेटे jaganmohan reddy ने अपना कारोबार करियर 1999 सन 2000 में पड़ोसी राज्य कर्नाटक में संदूर नाम की एक पावर कंपनी स्थापित करके शुरू किया था। पहले आंध्र प्रदेश और तेलंगाना एक हुआ करते थे। तेलंगाना से तेलंगाना जो है वो आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना था 2014 में, और इस कंपनी को इन्होंने पूर्वोत्तर भारत तक पहुंचाया। उनके पिता राजशेखर रेड्डी के 2004 में मुख्यमंत्री बनने के बाद उनका कारोबार फलने फूलने लगा। उन्होंने सीमेंट, संयंत्र, मीडिया, विनिर्माण क्षेत्र में भी प्रसार शुरू किया था इन्होंने। मुख्यमंत्री पिता की मौत के बाद बदल गया था सब कुछ इनके लिए। जगन की राजनीतिक महत्वाकांक्षा का पहली बार 2004 में पता चला। उन्होंने कडप्पा से सांसद बनने की कोशिश की थी, लेकिन कांग्रेस आला कमान ने उनकी इस इच्छा को वहीं दफन कर दिया। इसके बाद उन्हें अपना सपना पूरा करने के लिए 2009 तक प्रतीक्षा करनी पड़ी और आखिरकार कडप्पा सीट से आप देखेंगे कांग्रेस उम्मीदवार के रूप में इन्होंने जीत दर्ज की। और लोकसभा की अगर हम लोग बात करें तो अगर आपकी उम्र 25 साल है तो आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं लोकसभा का, और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। फिर आप देखते हैं कि उन्होंने राजनीति में कदम रखा, लेकिन 2009 में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में उनके पिता की मौत के बाद उनके लिए सब कुछ बदल गया। फिर आप देखिए कांग्रेस आलाकमान की उपेक्षा के बाद 2011 में ये एक नई पार्टी बनाते हैं। पिता के समय के निधन के बाद रेड्डी मुख्यमंत्री बनने के लिए सोनिया गांधी से भी मिले, लेकिन उनकी बात नहीं बनी। उन्हें पिता की मौत के बाद राज्य में श्रद्धांजलि यात्रा तक निकालने की अनुमति नहीं मिली। हालात ऐसे हो गए कि 177 में से 170 विधायकों ने उन्हें अपना समर्थन दे दिया। इसके बावजूद कांग्रेस ने सब कुछ नजरअंदाज करके के रोसैया को राज्य का नया मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर बना दिया। इस फैसले से नाराज रेड्डी ने कांग्रेस से अलग होकर नई पार्टी का गठन किया था और इसी को आप लोग वाईएसआर कांग्रेस कहते हैं। 2012 में विधानसभा उपचुनाव में सबको चौंका दिया इन्होंने। रेड्डी ने साल 2011 में अपने पिता के नाम पर वाईएसआर कांग्रेस का गठन किया, अपने बूते पर राजनीतिक संघर्ष शुरू कर दिया। 18 कांग्रेस विधायकों के कांग्रेस छोड़कर वाईएसआर में आने के बाद वहां इन सीटों पर साल 2012 में उपचुनाव हुआ और इस उपचुनाव में jagan mohan reddy की पार्टी ने सबको चौंका दिया। 18 में से आप देखिए 15 सीटों पर दर्ज की इनकी पार्टी ने। इसके बाद रेड्डी कांग्रेस और चंद्रबाबू नायडू की पार्टी टीडीपी से टक्कर लेते रहे और जिस दौरान उन्हें जेल तक जाना पड़ा, जेल की यात्रा भी करनी पड़ी। 2014 में हार के बाद राज्य भर में निकाली इन्होंने पदयात्रा। उसी दौरान 2014 के लोक चुनाव में टीडीपी के हाथों हार गए टीडीपी के। राजनीति का गणित समझने में रेड्डी के लिए उनकी 341 दिन की पदयात्रा बेहद महत्वपूर्ण है। 2014 की हार के बाद रेड्डी ने जनता तक पहुंचने और लोगों से मिलकर उन्हें समझने और समझाने के लिए नवंबर 2017 से कडप्पा जिले के इडुपुलापाया से यह पदयात्रा शुरू की। इस दौरान वह राज्य के 134 विधानसभा क्षेत्रों में गए। उन्होंने करीब दो करोड़ लोगों से भेंट की। उनकी इस यात्रा ने लोगों को उनसे जोड़ा और उनकी पदयात्रा जनवरी 2019 में खत्म होती है। और 2019 के आंध्र प्रदेश चुनाव में, विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी को 175 सीटों में से एक सौ उनचास सीटों पर जीत जीत हासिल हुई और सत्ता में आई, भारी बहुमत मिला उन्हें। तो अभी तक का इनका राजनीतिक सफर यही है, आगे किस तरह का रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो उसके लिए ये रहता है कि आप लोग आजकल डिजिटल इंडिया से जुड़े हुए हैं, डिजिटल दौर से जुड़े हुए हैं, तो आप लोग पता करते रहते हैं। इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी देख लीजिए। जब आप लोग इस तरह के किसी पद पर होते हैं तो आपके चाहने वाले भी होते हैं, ना चाहने वाले भी होते हैं, पसंद करने वाले भी होते हैं, ना पसंद करने वाले भी होते हैं। तो 2011 में पूर्व राज्य मंत्री पी शंकर राव ने रेड्डी के खिलाफ याचिका दायर की और उसने उन पर बड़ी मात्रा में रुपए जुटाने का आरोप लगाया, तैंतालीस हजार करोड़, जबकि रेड्डी के पिता आंध्र प्रदेश के सीएम थे। सीबीआई ने रेड्डी की जांच की और उनके खिलाफ आय से अधिक संपत्ति का मामला दर्ज किया। सीबीआई यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है। एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सीबीआई ने रेड्डी के खिलाफ ग्यारह से अधिक आरोप पत्र दायर किए और उन्हें आप देखिए 27 मई 2012 को गिरफ्तार भी किया गया। उन्हें सितंबर 2013 में रिहा कर दिया गया। विपक्ष के नेता के रूप में हटा दिया गया था इन्हें। 5 अगस्त 2017 को उन्होंने आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू को मुख्यमंत्री लूटर चीफ भी बुलाया और कहा कि अगर उन्हें सड़क के बीच में गोली मार दी गई तो ठीक रहेगा। कई लोगों ने उनके बयान की आप देखिए आलोचना भी की थी, क्योंकि जिस क्षेत्र में उन्होंने यह कहा था वह बहुत संवेदनशील था और नियमित रूप से दंगों और झड़पों के लिए जाना जाता था। तेदेपा नेता मल्लेला राजशेखर ने jagan mohan reddy के खिलाफ उनकी टिप्पणियों और लोगों को भड़काने के लिए पुलिस में शिकायत भी दर्ज कराई थी। पंद्रह पच्चीस अक्टूबर 2017 को जब रेड्डी विशाखापत्तनम हवाई अड्डे पर थे तो फूड कोर्ट के एक व्यक्ति ने उनके सेल्फी लेने के लिए संपर्क किया। सेल्फी लेते समय उन्होंने रेड्डी का बायां हाथ चाकू से काट दिया था। उसे गिरफ्तार कर पूछताछ के लिए ले जाया गया था। आरोपी की पहचान जे श्रीनिवास राव के रूप में हुई थी। ये 26 मई 2018 को पश्चिमी पश्चिम गोदावरी जिले में पदयात्रा वॉकिंग मार्च पर ये थे। वहां उन्होंने घोषणा की कि वह जिले का नाम अल्लूरी सीताराम राजू जिले में बदल देंगे, क्योंकि स्वतंत्रता सेनानी सीताराम राजू के विद्रोह को ज्यादा मान्यता नहीं मिलती है। और तेदेपा ने क्षत्रिय राजू समुदाय से अपील करने के लिए इस तरह के बयान देने के लिए रेड्डी को दोषी ठहराया, जो पश्चिमी गोदावरी में प्रमुख हैं। तो एक शॉर्ट biography आप लोग कह सकते हैं कि जगन मोहन jagan mohan reddy की, वाई एस जगनमोहन रेड्डी की कहानी है, ठीक है। इस तरह हम लोग सभी मुख्यमंत्रियों के बार, बारे में बात कर लेंगे जो वर्तमान में है, ठीक है।